आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube चैनल पर। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि फीवर जब हमें होता है, यानी कि बुखार जब हमें होता है, तो हमें क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। जनरली मैंने लोगों को इसमें बहुत कंफ्यूज देखा है, वो नहीं जानते कि जब फीवर होता है तो उन्हें क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। ज़्यादातर लोग तो ये सोचते हैं कि जब फीवर हुआ तो बहुत ज़्यादा खाओ ताकि शरीर में ज़्यादा एनर्जी रहे और वो बीमारी से लड़ पाए। मगर असल में जस्ट इसका उल्टा हमें करना है, हमें कम से कम खाना है। आपने जंगली जानवर जैसे शेर या फिर कुत्ते को, मांसाहारी जानवर जो है, उसे देखा है कि वो जब बीमार होते हैं तो वो घास खाते हैं। ऐसा वो इसलिए करते हैं कि जब वो घास खाते हैं तो उनके बॉडी में घास को पचाने का डाइजेशन सिस्टम नहीं है, और जब उन्होंने घास कंज्यूम किया तो वो वॉमिट होकर के निकल जाता है और अपने साथ जो भी उनके पेट में फूड है उसे लेके निकलता है। तो इससे वो क्या करते हैं, अपने हीलिंग प्रॉपर्टी को बचा लेते हैं और वो हीलिंग एनर्जी लगती है बीमारी से लड़ने में। अब उन्होंने डाइजेशन को रेस्ट दे दिया और उनके शरीर में जो बीमारी है, जो पैथोजेंस यानी कि बाहरी तत्व जो उनके बॉडी में घुस चुके हैं जिसकी वजह से फीवर हुआ है, तो इस तरीके से उनके बॉडी की हीलिंग पावर उस बीमारी से लड़ पाती है। ये उनके अंदर इनबिल्ट सिस्टम है, हमारे अंदर भी ये इनबिल्ट सिस्टम है। जब हमें बुखार आता है तब हमें खाने का मन बिल्कुल नहीं करता। एक्चुअली में बुखार आता कैसे है? हमारे शरीर का एक मैकेनिज़्म है। हम चारों तरफ से बैक्टीरिया, वायरस, ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म से घिरे हुए हैं। ये हमारे बॉडी के अलग-अलग छिद्र से जाने की अंदर कोशिश करते हैं, नाक के रास्ते से, गले के रास्ते से, हर जगह पे अपना अपना इम्यून सिस्टम है उनसे फाइट करने के लिए। जैसे अगर नाक के रास्ते से कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म घुसने की कोशिश करता है तो हमें छींक आती है, माउथ के रास्ते से घुसने की कोशिश करता है तो हमारे बॉडी से, हमारे माउथ से इस तरह के लिक्विड निकलते हैं जो उन्हें मारते हैं, या फिर हमें खांसी आती है। तो फिर भी अगर ये इसे बाईपास करके अंदर घुस जाते हैं और अंदर जाकर इन्हें ऐसा एक वातावरण मिल जाता है जहाँ पे ये जल्दी जल्दी मल्टीप्लाई हो पाते हैं, तो इस मल्टीप्लिकेशन को रोकने के लिए हमारा बॉडी टेम्परेचर को बढ़ाता है। टेम्परेचर को ये हमारा बॉडी क्यों इंक्रीज़ करता है? ताकि वो जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म मल्टीप्लाई हो रहे हैं वो मल्टीप्लाई ना हो सके और हमारे बॉडी को टाइम मिल जाए एंटीबॉडीज़ बनाने के लिए। तो ये हमारे बॉडी का एक बहुत ही अच्छा मैकेनिज़्म है। वो फीवर बढ़ाता जाता है, बढ़ाता जाता है, मतलब हमारे शरीर का तापमान बढ़ाता जाता है ताकि वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म मल्टीप्लाई ना हो पाए। मगर अगर ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, ये मर ही नहीं रहे, ये मल्टीप्लाई हुए ही जा रहे हैं, तो बॉडी बहुत ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ा देता है और तब जाकर ये हमारे बॉडी के लिए इशू बन जाता है। हमारा जो नर्वस सिस्टम, नर्वस सेल है वो भी मरने लगता है, मतलब हमारे खुद के सेल को भी इसकी वजह से नुकसान पहुंचने लगता है। तब ज़रूरत है हमें सर पर ठंडे पट्टी करने की। हमारे हाथ और पैर इसमें कोई भी इशू नहीं होगा अगर इसका टेम्परेचर बढ़े, बट हमारे ब्रेन का अगर टेम्परेचर बढ़ता है तो यहाँ पर हमारे नर्वस सिस्टम पर इम्पैक्ट आता है। इसलिए हमें सर पर ठंडे पानी की पट्टी करनी है, बर्फ़ की नहीं, ठंडे पानी की पट्टी। तो हम पट्टी रखेंगे और फिर थोड़ी देर उसे रहने देंगे, फिर उसे पानी में डुबाकर धोएंगे और फिर उसे रखेंगे। तो इस तरीके से हम करते जाएंगे जब तक कि सर का टेम्परेचर थोड़ा कम ना हो। और बॉडी को हम प्रॉपर हीलिंग टाइम देंगे। बॉडी खुद से उस माइक्रो ऑर्गेनिज्म से लड़ेगी, एंटीबॉडीज़ बनाएगी और उससे फाइट करेगी और हम कुछ दिनों में अपने आप नेचुरली ठीक हो जाएंगे। इस दौरान हमें क्या कंज्यूम करना चाहिए, क्या खाना चाहिए, वो समझते हैं। फूड को लेकर लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं। इस समय लोग सोचते हैं कि जो भी बच्चे को मन कर रहा है या किसी बड़े को हुआ है तो जो भी उन्हें मन कर रहा है वो खाएं, मगर ऐसा नहीं करना चाहिए। हमें कोई भी सॉलिड फूड नहीं लेना चाहिए। हमें इस समय लिक्विड डाइट पे रहना चाहिए। लिक्विड डाइट में हम कोई भी फ्रूट का जूस ले सकते हैं, हम सॉलिड फूड भी खा सकते हैं जैसे पपाया, कोई भी सिट्रस फ्रूट के हम जूस ले सकते हैं, अनार खा सकते हैं, एप्पल खा सकते हैं। हम वेजिटेबल्स भी खा सकते हैं जैसे टमाटर, खीरा, ये सब भी हम ले सकते हैं कच्चे रूप में। तो होपफुली आपको ये क्लियर हुआ होगा कि फीवर के समय हमें क्या लेना चाहिए और क्या नहीं लेना चाहिए। और एक जो मेजर गलती हम करते हैं कि फीवर के समय में कुछ भी खाते रहना चाहिए, ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए, नहीं तो हमारे बॉडी को दो तरफ फाइट करना होता है। एक तो फॉरेन पार्टिकल से, जिस बीमारी से बॉडी लड़ रही है, और दूसरा जो आपने फूड खाया उससे, क्योंकि बॉडी को अब दो जगह पर फाइट करना पड़ रहा है, दो जगह पे अपनी हीलिंग एनर्जी लगानी पड़ रही है। तो उस समय हमें अपनी बॉडी को, डाइजेशन सिस्टम को रेस्ट देना चाहिए और हमारी बॉडी को बीमारी से लड़ने देना चाहिए। Thank you.